नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। हम देखने वाले हैं प्रश्न नंबर नाइन के लिए और हम कहाँ पर थे, यह है BA 4th semester और यूनिट नंबर जो अपना है वो हो जाता है थ्री, जिसमें हमने एट तक कंप्लीट कर लिया था। आज हम क्वेश्चन नंबर नाइन देखेंगे। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वही देख रहा हूँ और जो खराब क्वेश्चन होते हैं जो आपके एग्जाम में कभी आने वाले नहीं होते हैं वो मैं छोड़ देता हूँ, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट है वही पढ़ा रहा हूँ। तो आज का जो क्वेश्चन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और आपके हर हर एग्जाम के अंतर्गत एक क्वेश्चन देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो आपको इसको अच्छी प्रकार से पढ़कर जाना है। तो मैं यहाँ पर आपको सबसे पहले इस क्वेश्चन को हम ले रहे हैं। तो वेबर द्वारा प्रतिपादित औद्योगिक अवस्थिति सिद्धांत की विवेचना कीजिएगा। जो वेबर ने औद्योगिक अवस्थिति जो सिद्धांत है वह दिया था, इसके बारे में आपको एक्सप्लेन करके समझाना है। तो मैं यहाँ पर उत्तर थ्योरी के अनुसार आपको पढ़ाने वाला हूँ। तो इस क्वेश्चन को आपको कान खोलकर और आंखों को भी इस क्वेश्चन को गड़ाकर आपको देख लेना है, क्योंकि एक क्वेश्चन अगर आप दो तीन बार अच्छे प्रकार से पढ़ लोगे तो पूरा क्वेश्चन याद हो जाएगा। ऐसा कुछ इसमें है नहीं, बस आपको समझने की बारी है इसमें, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। उत्तर के लिए औद्योगिक के अवस्थिति सिद्धांत का प्रतिपादन सर्वप्रथम अल्फ्रेड वेबर ने ही किया। उद्योगों की स्थानीयकरण निश्चित भौगोलिक आर्थिक परिस्थिति दशाओं को ध्यान में रखकर किया जाता है। किस किस में? औद्योगिक की स्थानीयकरण निश्चित निश्चित भौगोलिकी आर्थिक मतलब इकोनॉमी की बात करता है, इसको ध्यान में रखकर इसका अध्ययन किया जाता है। सामान्यतः जिस स्थान पर कम लागत और अधिक लाभ हो वहीं उद्योग का उत्तम विकास स्थल माना जाता है, जहां पर लागत कम लगे और ज़्यादा लाभ हो, ठीक है। अगले, ऐसे स्थानों के चयन में बसाव स्थान से कच्चे माल और बाजार की दूरी, परिवहन के साधनों की स्थिति, ऊर्जा की आपूर्ति, श्रम आपूर्ति आदि निर्णायक होती हैं। चाहे हम बाजार के कच्चे माल की बात कर लें, चाहे बाजार को बेचने की बात करें, या हम परिवहन को आने के परिवहन से अपने माल को लाने और ले जाने की बात करें, ठीक, कच्चे माल को लाने की और पके हुए माल को ले जाने की बात करें, या हम ऊर्जा की बात करें, क्योंकि हर उद्योग के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है, श्रम की बात करें और हम श्रमिकों की बात करें, ठीक है, जो हमें सस्ते और सुलभ प्रकार से मिल सके। तो अनेक अर्थशास्त्री एवं भूगोलवेत्ताओं ने औद्योगिक स्थानीयकरण सिद्धांतों का प्रतिपादन किया। इन्हें तीन सिद्धांतों में बांटा गया है। अब कौन कौन सिद्धांत है इनको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कितने सिद्धांत हैं? तीन सिद्धांत। एमसीक्यू में क्वेश्चन बनेगा आपके लिए। तो बात करेंगे, पहला क्वेश्चन है जो लागत पर बल देता है, ठीक है, मतलब जो अपना आ, लगाएगा उस पर, ठीक है, मालिक इसे कहते हैं। जो मांग पर बल देता है, अब ये मांग कौन करेगा? मांग करेगा बाजार, ठीक है। और बात करते हैं थर्ड, जो स्थानीयकरण में पारिस पारस्परिक आश्रम पर बल देता है। आश्रम मतलब जो लोग उसमें काम करने वाले हैं, जो स्थानीयकरण में पारस्परिक आश्रय पर बल देता है। तो इस प्रकार से तीन सिद्धांतों में इन्होंने बांटा है, ठीक है। अब बात करते हैं आगे की ओर। तो वेबर ने अपने सिद्धांत में लागत कारकों पर बल दिया। किसके? लागत कारकों पर बल दिया। वेबर ने इस सिद्धांत के उद्योग के स्थानीयकरण पर परिवहन मूल्य का सर्वाधिक प्रभाव पड़ता है, अतः जिस केंद्र पर परिवहन लागत कम होगा वहीं उत्पादन लागत केंद्र भी होगा और उस केंद्र पर ही उद्योग की स्थापना होगी। उन्होंने अपने इस सिद्धांत में अपवाद के रूप में सस्ते श्रम और संरचनात्मक एकत्रण की भी चर्चा की है। वेबर का सिद्धांत निम्नलिखित मान्यताओं पर आधारित देखने को हमें मिल जाता है। कौन कौन सी मान्यताएं हैं वो यहाँ पर दे रखी है, आपको चार से पांच मान्यताएं को याद कर लेना है। जैसे बात करेंगे, पहली मान्यता है कारखानों की अवस्थिति लगा क्षेत्र स्वतंत्र इकाई का होना चाहिए। दूसरा, एक स्थान और तथा एक ही जलवायु के अंतर्गत होना चाहिए। एक स्थान पर और एक ही जलवायु, अगर वहाँ पर जलवायु डिफरेंट है तो वहाँ पर दिक्कत होने वाली है, आपको टेम्परेचर मेंटेन करना पड़ेगा। तो इसलिए एक स्थान और एक ही जलवायु के अंतर्गत होना चाहिए। दूसरा, एक स्थान एक ही कारखाना का विश्लेषण होना चाहिए। ये नहीं कि आपने एक कारखाना खोला उसके जगह में बहुत सारे कारखाने वहीं पर खोलते रह रहे हो, तो उसमें क्या होगा, उसमें बहुत सारी प्रॉब्लमें हो सकती हैं। अगले बात करेंगे, कच्ची सामग्री बाजार और उपभोक्ता के स्रोता पर पूर्व ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। अगले पॉइंट्स की बात करेंगे, परिवहन व्यवहार और दूरी के अनुपात में बढ़-, बढ़ता हो। परिवहन जो है व्यवहार और दूरी के अनुपात में बढ़ता हो, ठीक है। और श्रम निश्चित क्षेत्र में उपलब्ध होना चाहिए, श्रमिक जो है उनकी बात कर रहा है वो। जिस किसी भौगोलिक प्रदेश में उपर्युक्त मान्यताओं के कार्य करेगी वहां वेबर का सिद्धांत लागू हो सकता है। जिस किसी भौगोलिक प्रदेश में उपयुक्त मान्यताएं अगर कार्य करती हैं तो वहां पर वेबर का सिद्धांत लागू होता है, ठीक है। अब हम बात करेंगे परिवहन लागत का प्रभाव वेबर के अनुसार। तो वेबर ने इसमें दशाएं, पहली दशा की बात करें, कच्चा माल सर्वत्र उपलब्ध होने पर उद्योग की स्थापना बाजार के पास हो। उदाहरण के लिए बर्तन उद्योग की बात करें, ठीक है, बर्तन उद्योग यहाँ पर बनाया और बाजार पास में है, वहाँ से सेल कर दिया। अगले पॉइंट्स की बात करें, कच्चा माल यदि शुद्ध और स्थानीय है तो उद्योग बाजार या कच्ची सामग्री के स्थान पर लगेंगे। उदाहरण के लिए सूती वस्त्र की बात कर लें हम, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, कच्चा माल अशुद्ध और स्थानीय हो तो उद्योग कच्चे माल के पास लगेंगे, जैसे कि चीनी उद्योग, ठीक है। अगले की बात करें, दूसरी दशा की बात कर लें हम। दूसरी दशा में वेबर क्या कहते हैं, दो या दो से अधिक कच्चा माल एक बाजार की अवस्थिति में, अगर दो या दो से ज़्यादा माल बाजार की स्थिति में है तो क्या होने वाला है। तो यहाँ पर मैं पहले एक डायग्राम बना दूं, इस प्रकार से एक डायग्राम होगा, ठीक है। और यहाँ पर मान लो बाजार है, ठीक है, और यहाँ पर आपका कच्चा माल है।
कच्चा माल है और एक कच्चा माल इधर है, ठीक है, एक कच्चा माल यहाँ से प्राप्त हो रहा है, ठीक है। तो ये हमारी थोड़ी सी स्थिति है और यहाँ पर जीरो केंद्र है, ठीक है, अभी सही है। तो बात करेंगे दो या दो से अधिक कच्चा माल एक बाजार की अवस्थिति में, तो एक कच्चा माल तथा एक बाजार के पहले पॉइंट्स की बात करेंगे, दोनों कच्चा माल सर्वत्र सुलभ होने पर उद्योग बाजार के पास होगा। देखो बात करें दोनों माल कच्चा सर्वत्र सुलभ होने पर उद्योग बाजार के पास होगा। अगर दोनों माल सुलभ हैं तो बाजार कहाँ लगेगी, उसके बीच में लग जाएगी, ठीक है। अब देखा जाए यदि कच्ची सामग्री शुद्ध है तो बाज उद्योग बाजार बिंदु पर अवस्थित होगी। यदि कच्ची सामग्री शुद्ध है, अगर अच्छी है, शुद्ध है, तो उद्योग बाजार, उद्योग बाजार बिंदु पर अवस्थित होगा, जहां पर बाजार होगी, क्योंकि जब, आ, जब सामग्री ही शुद्ध है तो उसको हम डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, वहीं पर ही बेच सकते हैं। तो बाजार कहाँ लगेगी, जहां पर कच्चा माल प्राप्त हो रहा है शुद्ध। अगले बात करेंगे, एक से अधिक कच्चे माल के लिए वेबर ने त्रिभुजाकार सिद्धांत प्रतिपादित किए, जो हमने अभी ऊपर देखा। खासकर लोहा इस्पात उद्योग के संबंध में त्रिभुजाकार सिद्धांत महत्वपूर्ण है। यदि दो कच्चा माल तथा एक बाजार मिलकर त्रिभुज बनाते हैं तो उद्योग मध्यम बिंदु के ऊपर लगेगा, जो ना तो कच्चे माल का क्षेत्र होगा ना ही बाजार का, वरन जीरो बिंदु न्यूनतम परिवहन लागत का केंद्र होगा। इन दोनों कच्ची सामग्रियों में जो ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा, उद्योग की अवस्थिति उसकी तरफ क्या हो जाएगी, झुक जाएगी। जैसे आप देखो ऊपर झुकी हुई है, मैंने बनाया है ये देखो, यहाँ पर कच्चा माल था पहला प्राप्त हो रहा था और यहाँ पर कच्चा माल दूसरा प्राप्त हो रहा था। बाजार कहाँ लग रही है, बाजार लग रही है यहाँ पर। और केंद्र कहाँ खोला है, उद्योग कहाँ खुले हैं, उद्योग खुले हैं इन दोनों के मेन पॉइंट्स पर। और ये मेन पॉइंट्स किसकी ओर झुका हुआ है, ये मेन पॉइंट्स बाजार की ओर झुका हुआ है। तो इसलिए आपके लिए ये एक, अ, जो डायग्राम है ये बहुत महत्वपूर्ण है और ये आपको वहाँ पर बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको आपको थोड़ा सा माइंड में फिक्स कर लेना है। अगले बात करें, इस सिद्धांत के अनुसार यदि यदि उत्पादित पदार्थ का भार कम हो जाता है तो उद्योग की स्थापना त्रिभुज के आधार के पास होती है, लेकिन यदि दो कच्चे माल को मिलाने के बाद उपस्थित पदार्थ की भार में वृद्धि होती है तो उद्योग की स्थापना त्रिभुज की स्थिति शीर्ष बिंदु के पास देखने को हमें मिल जाती है, ठीक है। अगले बात करेंगे, अपवाद की स्थिति में वेबर ने सस्ते परिवहन लागत से दो पर, दो परिस्थितियों के में विचलन की कल्पना की। अपवाद की स्थिति में वेबर ने सस्ते लागत से दो परिस्थितियों के विच, विचलन की उन्होंने क्या की, कल्पना की, मतलब विवाद की उन्होंने कल्पना की। जो पहला था सस्ते श्रम का, दूसरा था सुविधाओं का एकत-, एकत्रीकरण का प्रभाव, सस्ते श्रम का प्रभाव, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसके बारे में। वेबर ने परिवहन लागत के केंद्र में न्यूनतम लागत का केंद्र माना है, परंतु कभी-कभी श्रम से हटकर न्यूनतम श्रम लागत केंद्र पर उद्योग स्थापित किया जाता है।
बशर्ते विस्थापन से परिवहन लागत में वृद्धि की भरपाई श्रम लागत में कमी द्वारा हो जाए। ठीक है, अगले पॉइंट्स की बात करें, इस तरफ इस तरफ जिन बिंदुओं पर परिवहन खर्च इकाई वृद्धि होती है उन्हें मिलाने वाली रेखा को आइसोडापेन कहते हैं। यह न्यूनतम लागत रेखा का निर्धारण करती है। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको ये देखने को मिल जाती है। अब बढ़ते हैं आगे की ओर, हम बात करेंगे एकत्रीकरण का प्रभाव। कौन सा? एकत्रीकरण का प्रभाव। अंधा अधा संरचनात्मक सुविधाओं के एकत्रीकरण में भी आइसोडा आइसोडापेन प्रभावित होता है, क्योंकि इन क्योंकि नए केंद्र के विकास में अनावश्यक खर्च की वृद्धि होती है जिसका प्रभाव उत्पादन लागत पर पड़ता है। अतः किसी केंद्र पर अतः संरचनात्मक सुविधाएं जैसे तकनीकी विपणन विपणन, बैंकिंग आदि उपलब्ध हो तो अधिक परिवहन की स्थिति में भी उद्योग की स्थापना की जा सकती है। उदाहरण के लिए वस्त्र उद्योग की हम बात कर लें, हम बात कर लें आलोचनाओं के बारे में इसकी। अब वेबर की आलोचनाएं किस कैसी कैसी की गई। इस सिद्धांत की अनेक मान्यताएं एकांकित अर्थव्यवस्था की कल्पना और परिवहन मूल्यों के सापेक्षिक वृद्धि हमें देखने को एक इनकी आलोचना देखने को मिल जाती है। अगला, न्यूनतम परिवहन लागत का चिंतन ही गलत प्रतीत होता है। बिल्कुल सही बात है, न्यूनतम परिवहन लागत तो हो ही नहीं सकती। ठीक है, जितना खर्चा आता है उससे तो जो बंदे कमाने की कोशिश करते हैं तो परिवहन लागत ज़्यादा ही आती है। बाजार एक स्थायी कारक ना होकर गत्यात्मक कारक होते हैं, मतलब बाजार स्थायी नहीं होते हैं, कहीं कहीं लगते हैं तो कहीं कहीं माल ले जाना पड़ता है। तो आधुनिक बाजार में तो और भी गत्यात्मकता देखने को मिलती है। अगला पॉइंट्स आलोचना की गई तो ये देखी गई, स्थानीयकरण में परिवहन के अलावा सरकार के राजनीतिक एवं प्रशासनिक निर्णायक महत्वपूर्ण होते हैं। इसमें इसमें स्थानीयकरण जो होते हैं परिवहन, उसमें सरकार के जो राजनीतिक और प्रशासनिक निर्णायक होते हैं वो बहुत ही लाभ जरूरी होते हैं, महत्वपूर्ण होते हैं हमारी इकोनॉमी को ग्रोथ करने के लिए। तो ये भी वेबर की एक आलोचना की गई। अगली बात करेंगे, स्थानीयकरण बाजार की मांग और क्रय क्षमता पर निर्भर करता है। जो स्थानीय बाजार की मांग है वो क्रय क्षमता पर निर्भर करता है कि जो क्रय कित, आ, कितना जो ग्राहक है वो क्रय करता है, उसी के अनुसार बाजार घटती है और बढ़ती है और मांग भी घटती बढ़ती है। ठीक है, अगली बात करेंगे, इनकी अनुपस्थिति में न्यूनतम लागत के बावजूद हानि की संभावना रहती है। जो इनकी अनुपस्थिति है और न्यूनतम लागत के बावजूद भी हानि की आवश्यकता ज़्यादा रहती है। अगली बात करेंगे, अगला जो है, आधुनिक समय में उद्योग का स्थानीयकरण राष्ट्रीय नियोजन के अंतर्गत होता है और ऐसी स्थिति में वेबर के सिद्धांत की उपयोगिता में कमी आई। मतलब आधुनिक समय में उद्योग का स्थानीयकरण जो राष्ट्रीय नियोजन के अंतर्गत होता है और ऐसी स्थिति में वेबर के सिद्धांत की कमी हमें देखने को मिली, क्योंकि वेबर क्या कहते हैं, वेबर कहते हैं उद्योग और कच्चा माल के अनुसार ही बाजार का निर्धारण किया जाएगा। तो ऐसा कुछ बहुत सारी यहाँ पर आलोचना इनकी की गई जो आप और भी लिख सकते हो। अगर आप इस क्वेश्चन को अच्छे प्रकार से पढ़ सकते हो तो अच्छे प्रकार से आप लिख भी सकते हो, ठीक है। अब बढ़ते हैं उपयोगिता के बारे में। आप बस दो तीन बार इस क्वेश्चन को देखते रहना, थ्योरिकल पढ़ लेना, इसी में सिर्फ आपको सुनना है तो आपको सारा कुछ कंप्लीट हो जाएगा। अब हम उपयोगिता के बारे में बात कर लेते हैं इनकी। यह एक अग्रणी सिद्धांत था जिसे आधार मानकर अन्य सिद्धांत भी प्रतिपादित किए गए। परिवहन मूल्य की संकल्पना में परिवहन के बावजूद सूती वस्त्र उद्योग और चीनी उद्योग जैसे कारखानों के स्थानीयकरण की व्याख्या इन सिद्धांतों द्वारा की जा सकती है। वजन वृद्धि वाले खाद्य पदार्थों के उद्योग में भी इस सिद्धांत की उपयोगिता हमें देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार से अपना ये क्वेश्चन था जो हमने बहुत अच्छे प्रकार से वेबर के सिद्धांत को देखा। तो मेरा मानना है कि आपको सबको समझ में आया होगा और आपने पढ़ा भी होगा, ठीक है। तो इस वीडियो को अभी दो बार आपको देखना है, दो बार अभी और देखना है, दो बार आप देख लोगे तो ये क्वेश्चन बिल्कुल आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा। एक तो बार आप देख ही लेना टू की स्पीड में बढ़ाकर, ठीक है, जो कि आपका बिल्कुल जो भी प्रॉब्लम है सारी की सारी क्लोज हो जाए, वेबर द्वारा प्रतिपादित औद्योगिकी विस्थापित का सिद्धांत, ठीक है। तो इस प्रकार से वीडियो को यहीं पर रहने देंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करना। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।